ये भोजन चौपट कर देता है भजन को, और ये भोजन ही भजन में तन्मय कर देता है। दोनों बात समझ लीजिए। पूज्यपाद श्री उड़िया बाबा जी महाराज ने कहा है कि रसमय भोजन तो नीरस भजन, और नीरस भोजन तो रसमय भजन। अब देख लीजिए, एक तरफ गुलाब जामुन, खीर और चकाचक, और एक तरफ राधा नाम सुधारसम। जिभ्या किधर ललचाएगी? गुलाब जामुन की तरफ। राधा नाम सुधारसम का इसीलिए स्वाद नहीं मिल रहा। बिना स्वाद ही खाइए, पक्की बात है। अब इसको इस तरह में मत लीजिए कि वो निषेध करते हैं, उसका नकारात्मक भाव मत निकालना। वो तो निषेध करते हैं कि श्री जी को बस रूखी सूखी रोटी लगा, ऐसे कैसे हो सकता है हमारी श्री जी रूखी सूखी रोटी पाएंगे? ऐसा भाव हम कह रहे हैं तुम्हारा है तो रोज छप्पन भोग लगाओ और थोड़ा किनका ले लो और आप रूखी सूखी पाओ, पाना ही पड़ेगा यदि भजन करना है। और अगर आपको ये है कि बढ़िया बाल भोग और राजभोग और शयन भोग, तो फिर और भी भोग हैं, इतने से ही काम नहीं चलेगा। और, और भोगों में उतरे तो फिर और भी भोग हैं, जो नहीं चाहते वो भी भोगने पड़ेंगे, आप समझ लो। अगर इस चक्र से मुक्त होना है, भोग और रोग से, भवरोग से और इस भोगों में सुख बुद्धि से, तो सबसे पहले वाणी और रसेंद्री दो का सुधार कर लीजिए, सब सुधार हो जाएगा। ये जो अच्छा अच्छा पाने की, कुछ अच्छा नहीं है यार, कुछ अच्छा नहीं। यहाँ घाटी के नीचे सब माटी है, बस वो कुछ सेकंड का ऐसा है। संभालिए इसको, देखो आज से भोजन में सुधार कीजिए। पर अगर हमारी बात पर आप श्रद्धा नहीं करेंगे तो अरे ठाकुर जी का प्रसाद, श्री जी का प्रसाद, मीरा जी तो जहर पी गई थी, ये तो खीर पूड़ी है, समझो, ये तो खीर पूड़ी है, ये तो गुलाब जामुन खीर, और आप रोक रहे हो। मीरा जी ने जहर पी लिया था, वो जानता है अंतर्यामी। फिर किसी दिन ऐसा प्रसाद आएगा, बासी है क्या, खट्टा लग रहा है, यमुना जी को पवा दो, पधरा दो। हम सुना है ना, जय हो जय हो यमुना जी को। वो देख रहे हैं ना, मीरा जी ने जहर पिया था, तुम दो दिन का बासी प्रसाद नहीं, प्रसाद में कोई बासी होता है? ये चतुरता मत करना, नहीं अति नागरी वृषभानु किशोर रूप राशि अति चतुर, फंस जाओगे। बिल्कुल सीधे भाव में रहो, बिना स्वाद ही खाइए। किस लिए? बोले राम भजन के हेत, प्रभु का भजन करने के लिए। चरणदास कहे सूरमा, वही योद्धा है भगवत मार्ग का जो इसको सुधार ले।
जैसे कुछ ऐसे विरक्त जन हैं जिनके पास भोजन की अव्यवस्था है, कभी-कभी जैसे कहीं भंडारा हो रहा है, उनको ऐसा पाना पड़े, तो हमने बड़े-बड़े महापुरुषों से इस विषय में चर्चा जब की, तो उनका पहली पंगत हो जाने के बाद दूसरी पंगत में बैठना नहीं है, वहां जाके याचना करनी कि अगर आप दे सकते हैं तो सब्जी दे दीजिए, चार पूड़ी दीजिए, आगे जो मीठा दक्षिणा और ये सब नहीं, कुछ नहीं बिगड़ेगा, कुछ नहीं बिगड़ेगा। वहां से हटिए, यमुना के पावन पुलिन पर बैठकर पा लीजिए, भजन में कोई विघ्न नहीं पड़ेगा। पर अगर बैठ करके और ऐसे, तो फिर आप खुद अनुभव कर लीजिए, अपने खूब अनुभव किए हैं क्योंकि विचरण किए उसको आप देख लीजिए। पूज्य पादुड़िया बाबा की उसमें सुनाया भी है कि एक बार पूरी मंडली बाबा की जा रही थी, तो गांव में एक धनी मानी आके प्रणाम किया और कहा आज रुक जाइए प्रसाद। तो कहा हम गांव के अंदर तो रुकेंगे नहीं, बाहर वृक्षावली थी वहां रुक गए बाबा, उड़िया बाबा और परिकर। बहुत सुंदर सुंदर प्रसाद पवाया सबको। सुबह हुआ तो सब एक दूसरे के मुख की तरफ देख के कह रहे थे आज तो हमें नियम भ्रष्ट हो गया हमारा। दूसरे ने कहा हमारा भी, सबने बताया। और बाबा तो परमहंस ब्रह्म स्वरूप, वो तो जरा से लिए पद्मासन में बैठे, इतनी सामर्थ्य। तो बाबा ने बुलवाया उस व्यक्ति को और कहा सब जितने साधु जन हैं सबके नियम भंग हो गए, क्या बात है, सही बताओ, कोई अपराध नहीं लगेगा। तो उनका हमारे पुत्र नहीं होता, हम पुत्र की भावना से पति पत्नी ने मिलकर के स्वयं बनाया और अच्छे अच्छे पदार्थ, सबका ब्रह्मचर्य नष्ट हुआ, सबका स्वप्न दोष हुआ। देखो अन्न का प्रभाव, भोजन का प्रभाव, इसीलिए विरक्त को भिक्षान्न, किसी एक का अन्न नहीं, बस उसमें जो ये देखना है कि जिस दिन बहुत रुचिकारी भोजन हो, जो बहुत अच्छा लगता हो, उसको थोड़ा ले लीजिए, बकाया मत लीजिए। है हिम्मत कि आज तो जुवती तेरो बदन आनंद भरे, एक तरफ ये है और आज तो ये है, अब उधर से ये हम सत्संग का असर कैसे हमारे ऊपर हो उसकी बात कर रहे हैं। बिना स्वाद ही खाइए राम भजन के हेत, चरणदास कहें सूरमा ऐसे जीतो खेत, ऐसे ऐसे चलो तब जीत जाओगे, इस माया की रणभूमि में तुम विजय प्राप्त करोगे। उसे सूरमा कहा है, वही बलवान है जो वर्तमान में उपस्थित भोग का त्याग कर सके। पीछे तो सब डींग हाँकते हो, जब सामने उपस्थित होता है, अब शाम से देखेंगे, आज तो छक के पा लेते, शाम से देखेंगे, वो शाम कभी जीवन में नहीं आएगी। त्यागना है तो अभी, काल करे सो आज कर, आज करे सो अब, अभी अभी सामने वर्तमान में आए हुए भोग का त्याग जो करता है वही त्यागी है।
भविष्य में त्याग कर देंगे उसे त्यागी नहीं कहते। वर्तमान में जो सामने उपस्थित नहीं, रूखा सूखा खाई के ठंडा पानी पियो, देख पराई चूपरी मत ललचावे जीव। जो बोले तो हरि कथा, नहीं तो मौन गहे सदा ध्यान, चरण दासे धारणा धारे सो सज्ञान। अगर बोलना है तो नाम बोलो, भगवत चर्चा बोलो, नहीं तो मौन रहो।